हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त चंदन सिंह फिर से आज एक नई वीडियो के साथ आपके अपने फेवरेट चैनल CS Technical पे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन का टाइम शुरू होने वाला है, तो मेरी पूरी कोशिश है कि केंद्रीय विद्यालय से रिलेटेड कोई भी खबर आए, न्यूज़ आए तो मैं तुरंत आप लोगों के साथ शेयर करूं। ऑलरेडी मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन को लेकर के, तो आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। वहां पर मैंने हर कैटेगरी, हर कोटे को लेकर के, हर तरह के डॉक्यूमेंट्स को लेकर के मैंने वीडियोज़ बनाए हुए हैं, जिससे कि यदि आप अपने बच्चे का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय स्कूल में कराना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियोज़ देख सकते हैं, उससे आपको बहुत सारी हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं केंद्रीय विद्यालय से रिलेटेड वीडियोज़ बनाता रहता हूँ, खासतौर पर एडमिशन को लेकर के, तो उसके लिए मेरा खुद का अपडेट रहना बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए मैं अभी गूगल पर सर्च कर रहा था कि मतलब कोई नया अपडेट या नोटिफिकेशन तो नहीं आया एडमिशन को लेकर के। तो मुझे एक वेबसाइट पर केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन को लेकर के एक शेड्यूल मिला कि किस तारीख को एडमिशन होना है, किस तारीख से रजिस्ट्रेशन होंगे या किस तारीख से किस तारीख के बीच में जो है रिजल्ट आउट होंगे, यानी लॉटरी लिस्ट आउट होगी। इन सभी को लेकर के एक शेड्यूल मिला। तो सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ शेयर करूँ, शायद ये आप लोगों के काम की चीज़ हो। तो चलिए अब मैं आपको स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि वो न्यूज़ क्या है। तो दोस्तों देखिए, ये वो न्यूज़ है जो कि मुझे गूगल पर मिला था, तो मैं सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है अपकमिंग एंट्रेंस एग्जाम इन 2022। देखिए यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है Kendriya Vidyalaya admission 2022-23 KVS online form for class first, six, ninth and eleventh. देखिए उसके नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है Kendriya Vidyalaya admission 2022, Kendriya Vidyalaya Sangathan KVS is the authority to carry out the selection process to offer admission in Kendriya Vidyalayas. KVS online application process start in the first week of March 2022. Interested candidate can apply online on the official website KVS. KVS online admission dot K V S dot G O V dot in. Check here all the important details about KVS admission 2022-23। उसके आगे देखिए यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है updates. Kendriya Vidyalaya admission notification for class 1 will be released in the last week of February 2022. To get all the latest update, stay connected. उसके देखिए आगे यहाँ नीचे लिखा हुआ है, तो देखिए ये पॉइंट आपका देखना बहुत जरूरी है जो कि डेट्स को लेकर के आ रखा है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है केंद्रीय विद्यालय एडमिशन 2022 डेट्स। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है इवेंट्स, उसके बगल में लिखा हुआ है शेड्यूल, उसके बगल में देखिए नीचे लिखा हुआ है release of notification for admission last week of February 2022, schedule में लिखा हुआ है। उसके बाद देखिए यहाँ लिखा हुआ है online KVS registration for class 1 first week of March 2021, यानी कि जो KVS में ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होने class 1 के लिए वो फर्स्ट वीक ऑफ मार्च में होंगे, यानी 2022 में होंगे। उसके बाद देखिए नीचे लिखा हुआ है last date for registration for class 1 last week of March 2022, यानी कि जो लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन का class 1 के लिए वो मार्च का लास्ट वीक है 2022 का।
ऐसा इसमें बताया गया है। उसके आगे देखिए नीचे लिखा हुआ है release of provisional selection list and admission for class 1 first week of April 2022, यानी कि जो लॉटरी लिस्ट आउट होनी है वो फर्स्ट वीक में आउट होगी अप्रैल के, यानी अप्रैल के फर्स्ट वीक में लिस्ट आउट होगी लॉटरी की। तो दोस्तों इस न्यूज़ में ये बताया गया है, ये मुझे न्यूज़ मिला तो सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक और पॉइंट लिखा हुआ है Kendriya Vidyalaya admission 2022 ओवरव्यू। यहाँ पे देखिए लिखा है कंडक्टिंग बॉडी Kendriya Vidyalaya sangathan यानी KVS। उसके बाद देखिए एडमिशन लिखा हुआ है KVS class first to eleventh admission. उसके बाद देखिए यहाँ लिखा है एकेडमिक सेशन 2022-23। उसके बाद देखिए लिखा हुआ है affiliation central board of secondary education CBSE, bracket में लिखा हुआ है। जैसे कि आप लोगों को पता है केंद्रीय विद्यालय स्कूल जो है सीबीएसई बोर्ड से एफिलेटेड है। उसके बाद मोड ऑफ प्रोसीजर लिखा हुआ है ऑनलाइन और ऑफलाइन, यानी जैसे कि आप लोगों को पता है केंद्रीय विद्यालय में क्लास फर्स्ट के लिए online admission होते हैं, बाकी जो सेकंड से लेकर इलेवंथ तक जो होता है वो ऑफलाइन मोड में एडमिशन होते हैं। उसके बाद जो ऑफिशियल वेबसाइट लिखा हुआ है W W W dot K V S Sangathan dot nic dot in. तो दोस्तों ये जो मैंने अभी आप लोगों को न्यूज़ पढ़ के बताया, तो देखिए ऐसा ही होता है कि आज की डेट में यानी सोशल मीडिया के टाइम में क्या होता है कि लगभग सभी लोगों को पता है कि केंद्रीय विद्यालय स्कूल में एडमिशन कब से कब होते हैं। तो, तो लोग अपने ब्लॉग्स पर या चैनल पर उसी शेड्यूल को फॉलो करते हुए न्यूज़ बनाते हैं और सोशल मीडिया पर स्प्रेड करते हैं ताकि उनका न्यूज़ चल सके, लोग उनको देखें। तो मैं आप सबको बता दूं कि जब तक केंद्रीय विद्यालय संगठन अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस जारी करके नहीं बताता है कि केंद्रीय विद्यालय में एडमिशन का शेड्यूल क्या है, तब तक आप इस तरह के न्यूज़ पर विश्वास ना करें। हो सकता है कि ये न्यूज़ सही हो, लेकिन अभी तक केंद्रीय विद्यालय संगठन ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर इसको लेकर के कोई जानकारी नहीं दी, यानी कि अभी तक उन्होंने अपना शेड्यूल जारी नहीं किया कि किस तारीख से किस तारीख तक रजिस्ट्रेशन होंगे और किस तारीख से किस तारीख के बीच में लॉटरी का लिस्ट आउट होगा। इसको लेकर के अभी तक केंद्रीय विद्यालय संगठन ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर नहीं बताया है। तो जब तक केंद्रीय विद्यालय संगठन इसकी जानकारी नहीं देता है तब तक इस तरह के अगर कहीं भी आपको न्यूज़ मिलते हैं तो आप इनको देख करके पैनिक ना हो कि रजिस्ट्रेशन की डेट आ गई और आप लोगों को नहीं पता चली है। तो इसलिए मैं आप लोगों को बोलता हूँ कि जब तक केंद्रीय विद्यालय संगठन अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस जारी करके नहीं बताते तब तक आप इस तरह के न्यूज़ से बचें। और साथ ही साथ आपको ये बता दूं कि जब केंद्रीय विद्यालय संगठन अपने नोटिस जारी करेगा तो वो आप उसको ऑफिशियल वेबसाइट यानी जो KVS का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर आप जाकर के चेक कर सकते हैं। और साथ ही साथ इसकी खबर न्यूज़ में भी आ जाएगी और न्यूज़ पेपर्स में भी आ जाएगी। और मैं अपने चैनल के माध्यम से भी इसकी जानकारी आप सब तक पहुँचा दूंगा अपने चैनल के माध्यम से वीडियो बना करके। तो आप मेरी तरह से बेफिक्र रहें, जैसे ही कोई नया अपडेट नोटिफिकेशन आएगा या शेड्यूल आएगा तो वहाँ पर मैं तुरंत वीडियो बना करके आप सबके साथ शेयर करूंगा। एक और बात बता दूं कि जो केंद्रीय विद्यालय संगठन शेड्यूल जारी करेगा तो वहाँ पर लिखा होगा केंद्रीय विद्यालय एडमिशन शेड्यूल 2022-23, यानी सेशन 2022-23 का वहाँ पर लिखा होगा। तो मैं आप सभी पेरेंट्स से बस यही कहना चाहूँगा कि आप इधर उधर न्यूज़ ना देख करके आप केंद्रीय विद्यालय संगठन की टाइम टाइम पर वेबसाइट को चेक करते रहें, उसके ऑफिशियल वेबसाइट को चेक करते रहें, वहाँ पर जैसे ही शेड्यूल आएगा वहाँ पर आपको मिल जाएगा। तो इसलिए आप इधर उधर की न्यूज़ ना देखें और जो फेक न्यूज़ है उनसे बचने की कोशिश करें। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जो मैंने आपको जानकारी दी है ये आपके लिए हेल्पफुल होगी। तो मैं लास्ट में एक बार फिर से बोलता हूँ कि आप फेक न्यूज़ के ऊपर विश्वास ना करें जब तक kendriya vidyalaya sangathan अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस जारी करके नहीं बताता है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं सबसे पहले मेरे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंचाएं ताकि और सभी पेरेंट्स जो अपने बच्चे का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय स्कूल में कराना चाहते हैं वो मेरे चैनल के माध्यम से सारी वीडियोस देखें और उनको एडमिशन को लेकर के हेल्प हो सके। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।